बंगाल की खाड़ी में बना तूफान दाना 24 अक्टूबर की शाम ओडिशा के तड़ से ठकराएगा जिसकी रफ़तार 110 से 120 किलोमेटर प्रती घंटे तक पहुँच सकती है लेकिन क्या आपको पता है कि आप जहां रहते हैं वहां भी इस चक्रवाती तूफान का बड़ा गंभीर असर देखने को मिल सकता है तो चलिए आज हम आपको बताते हैं चक्रवाद दाना से निपटने की तैयारियां क्या हैं और इसका असर किन किन राज्यों पर पड़ेगा पहले तो ये जान लीजे कि तुफान की वज़े से ओडिशा और बंगाल में तेज हवाएं चलेंगी बहुत भारी बारिश होनी की संभावना है तो क्या ऐसी ही हवा और इतनी ही तेज बारिश देश के अलग-अलग राज्यों में भी होगी अगर हां तो ऐसे कौन से राज्य हैं जिसका असर दिखाई दिये सकता है दरसल ओडिशा और पश्यम बंगाल में आने बाले चक्रवाती तूफान दाना का असर बिहार और उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिल सकता है कहा जा रहा है चक्रवाती तूफान दाना समुद्री तट से तकराएगा जिस वज़ पान धूर भरी आंधी भी चल सकती है गरज के साथ बारिश भी हो सकती है लेकिन अब आप जान लीजे कि इसका असर बिहार में किस तरीके का और जारखंड और यूपी में किस तरीके का रहने वाला है जिस वक्त ये तूफान टकराएगा उस वक्त इसकी रफतार 120-130 लेने लगा है पटना मौसम विभाग ने इसको लेकर अलर्ट जारी किया है इसमें मौसम विभाग ने बिहार के कई जिलों में 24 अक्टूबर से आंधी और बारिश की आशंका जताई है तूफान दाना की वज़े से यूपी में मौसम बिगड़ रहा है सूबे के कई जिलो में 24 अक्टूबर से 36 घंटे तक गरज चमक के साथ बारिश के आसार है इस दोरान धूर भरी आंधी भी चल सकती है आई एमडी के पुरवानुमान के मताबिक 24 अक्टूबर को यूपी के पूर्वी हिस्से की कई जिलों में गरज चमक के साथ हलकी बारिश हो सकती है जबकि पश्यमी यूपी में मौसम में कोई खास बदलाव नहीं आएगा 25 अक्टूबर को भी मौसम ऐसा ही रहेगा उसके बाद 26, 27 और 28 अक्टूबर को मौसम शुस्क रहेगा मौसम विभाग ने बिहार के जमूई बांका, शेखपूरा, नवादा, नालंदा, जहानाबाद और लखी सराय जिलों समयत कई जिलों में दो दिनों के लिए बारिश का यलो अलर्ट जारी किया है मौसम विभाग के मुताबिक 24 अक्टूबर की रात और 25 अक्टूबर की सुबह इन जिलों में गरज के साथ बिजली गिदने और भारी बारिश हो सकती है इसके साथ ही तेज हवाईं भी चल सकती हैं जिसकी रफतार 40 किलोमेटर प्रत्वी घंटे तक हो सकती है 24 से 26 अक्टूबर के बीच इन जिलों में कई स्थानों पर बारिश के आसान है इसका असर नजदी की जिले, पटना और गया के अलावा कि शुनगंज, पूनिया, कटिहार, भागलपुर और मुंगेर में भी दिख सकता है दिली अंसियार में दिन की तापमान में हलकी गिरावट देखने को मिल रही है, कहीं कहीं अभी भी गर्मी के अहसास जारी है मौसम विभाग के मताबिक 24 अक्टूबर को अधिक्तम तापमान 33 डिग्री और नियुंतन तापमान 19 डिग्री सेल्सियस तक रहने की संभावना है दरसल जार्खंट से सटे जिलो के लोगों को भी सावधानी बरतने की सलाह दी गई है इस तुफान के असर को देखते हुए राजधानी पटना साइथ 20 जिलो में येलो अलर्ट जारी किया गया है गंभीर चक्रवाती तुफान का प्रभाव 24 अक्टूबर की रात से 25 अक्टूबर की सुबे को बिहार के पूर्वी भाग यानी सुपॉल अररिया के साथ साथ कई और जिलो में भी देखने को मिल सकता है गंभीर चक्रवाती तूफान का प्रभाव 25 अक्टूबर ही नहीं बलकि इसका प्रभाव 26 अक्टूबर को भी देखने को मिल सकता है 26 अक्टूबर के दोरान दक्षुन बिहार एवं पूरवी बिहार के जिलों के कुछ स्थानों और शिश भाग के एक या दो स्थानों में हलकी से मध्यम बर्शा की संभावना भी है इस तूफान का असर सिर्फ तेज हवा और बारिश के रूप में नहीं बलकि तापमान के गिरावट के रूप में भी दिखाई देगा वैग्यानिकों का कहना है कि दिन के तापमान में भी 2 से 3 डिगरी से गिरावट होने की संभावना है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रही हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद